ये Profit And Loss लाभ और हानि का Part-2 है। इसमें हम कुछ बेसिक प्रश्नों को हल करेंगे और बेसिक कंसेप्ट को और अच्छे से सीखेंगे। इससे पहले Part-1 में हमने बेसिक कंसेप्ट पढ़ा है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हैं। ये पहला क्वेश्चन है, पुनीत ने एक पुराना स्कूटर 4700 रुपया में खरीद कर 800 रुपया इसकी मरम्मत में लगाया। यदि वह इसे 5800 रुपया में बेचे तो इसका लाभ प्रतिशत कितना होगा? कॉस्ट प्राइस क्या होगा? 4700 रुपया में वो ख़रीदा है और 800 रुपया मरम्मत में लगाया है। ये दोनों मिला के जो आएगा वही उसका कॉस्ट प्राइस होगा, क्योंकि ख़रीदने में 4700 रुपया लगा है और मरम्मत में 800 रुपया लगा है, तो टोटल उसे 5500 रुपया लगाना पड़ा है उस स्कूटर को ख़रीदने में। और बेचा कितना गया है, सेलिंग प्राइस कितना है, 5800। तो हमें सबसे पहले यहाँ से लाभ निकालना पड़ेगा। 5800 माइनस 5500, यहाँ से मिलेगा 300 रुपया, जो कि लाभ है उसे बेचने के बाद। तो लाभ प्रतिशत कैसे निकालेंगे? प्रॉफिट ऊपर बटा C P into hundred. Profit है 300, कॉस्ट प्राइस कितना है 5500 इंटू हंड्रेड। ये हम कटा देंगे, यहाँ से 11 बार में 5 से कट जाएगा, यहाँ से आ जाएगा 60। साठ बटा ग्यारह, इसे अगर हम तोड़ेंगे तो पाँच सही पाँच बटा ग्यारह प्रतिशत जो है उसका लाभ हुआ है। ये हमारा आंसर हो जाएगा। ये दूसरा प्रश्न है, एक दुकानदार यदि 70 केजी आलू 420 रुपया में खरीद कर छः रुपया पचास पैसा प्रति किलोग्राम की दर से बेच दे तो उसका लाभ प्रतिशत कितना होगा? कैसे बनाएंगे? टोटल जो है, टोटल जो है आलू कितना है, 70 केजी है और 420 रुपया में 70 केजी आलू खरीदा है। सीपी जो है 420 रुपया है 70 केजी आलू का, और इतना रुपया प्रति किलोग्राम की दर से बेचा है। तो छः रुपया प्रति किलोग्राम एक केजी का दाम छः रुपया पचास पैसा है, तो 70 केजी का दाम हमें सबसे पहले निकालना होगा जो कि एसपी होगा। तो सिक्स पॉइंट फिफ्टी छः रुपया पचास पैसा को अगर हम 70 से गुना करेंगे तो हमें 455 मिलेगा। ये सेलिंग प्राइस है, ये कॉस्ट प्राइस है। इन दोनों का डिफरेंस क्या होगा, प्रॉफिट। तो अगर हम इन दोनों को माइनस करें तो यहाँ से 35 रुपया आएगा। 35 रुपया जो है ये लाभ है। हमें लाभ प्रतिशत निकालना है तो लाभ ऊपर होगा, क्रय मूल्य नीचे होगा, मतलब 420 रुपया कॉस्ट प्राइस इंटू हंड्रेड। इसे हम कटा लेंगे, सात छक बयालीस, सात पचे पैंतीस, दो तिहाई छः, दो पचे दस, पच्चीस बटा तीन जो पच्चीस बटा तीन आया। अगर हम इसे तोड़ेंगे तो मिलेगा आठ सही एक बटा तीन प्रतिशत। ये होगा इसका आंसर, आठ सही एक बटा तीन प्रतिशत उसे लाभ हुआ है।
इस प्रश्न में दिया गया है किसी वस्तु को चार सौ पच्चीस रुपया में बेचने से उतना ही लाभ होता है जितना कि तीन सौ पचपन रुपया में बेचने से हानि। तो इस वस्तु का क्रय मूल्य कितना है? यहाँ दो कंडीशन है, अगर हम चार सौ पच्चीस रुपया में बेचे तो उतना ही लाभ होगा और तीन सौ पचपन रुपया में अगर हम बेचे तो उतना ही हानि होगा। मतलब लाभ जो रुपया में आएगा और हानि जो रुपया में आएगा वो दोनों बराबर होगा, सेलिंग प्राइस अलग अलग है। यहाँ कॉस्ट प्राइस हम एक रुपया मान लेते हैं, यहाँ लाभ हो रहा है तो सेलिंग प्राइस ज़्यादा है तो चार सौ पच्चीस माइनस एक्स यहाँ पे ये लाभ निकल के आएगा। यहाँ पे कॉस्ट प्राइस हम एक्स मान लेते हैं, यहाँ पे सेलिंग प्राइस कम है कॉस्ट प्राइस से, इसीलिए हानि हो रही है, तो हम कॉस्ट प्राइस से सेलिंग प्राइस को माइनस करेंगे तो हमें हानि मिलेगा। एक्स माइनस तीन सौ पचपन यहाँ से मिलेगा हमें हानि। ये लाभ और ये हानि जो भी रुपया आएगा ये दोनों दोनों बराबर है, इसलिए हम इसे इक्वल कर लेंगे। एक्स माइनस तीन सौ पचपन इक्वल टू चार सौ पच्चीस माइनस एक्स, दोनों एक्स एक साइड में आ जाएगा, एक्स ये माइनस वाला एक्स इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा, यहाँ चार सौ पच्चीस प्लस तीन सौ पचपन, अगर इसे जोड़ेंगे तो हमें मिलेगा सात सौ अस्सी रुपया और यहाँ टू एक्स, दो से इसको कटा देंगे, दो तिहाई छः, दोनों अट्ठारह जीरो, एक्स का वैल्यू तीन सौ नब्बे रुपया हुआ है, मतलब जो कॉस्ट प्राइस हमने माना था वो तीन सौ नब्बे रुपया है। ये तो इसका ट्रेडिशनल मेथड है, इसे शॉर्ट ट्रिक से कैसे सॉल्व करेंगे, इसका एक फार्मूला है, जितना प्लस उतना डिवाइडेड बाई टू। चार सौ पच्चीस रुपया में बेचने से उतना ही लाभ होता है जितना कि तीन सौ पचपन रुपया में बेचने से हानि। जो भी दो वैल्यू दिया हुआ है इन दोनों को जोड़ेंगे, चार सौ पच्चीस प्लस तीन सौ पचपन और बटा दो कर देंगे, मतलब सात सौ अस्सी बटा दो, इसे कटाने पे तीन सौ नब्बे रुपया आएगा। तो हम इस तरीका से भी इसे बना सकते हैं। इस प्रश्न में दिया गया है कि यदि एक रेडियो को ग्यारह सौ बीस रुपया में बेचने पर चालीस प्रतिशत का लाभ होता है तो साठ प्रतिशत लाभ कमाने के लिए इसे कितना में बेचा जाएगा। इसे हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं, पर सबसे पहले हम इसे नॉर्मल मेथड से बना लेते हैं। सीपी जो है यहाँ दिया नहीं गया है, सीपी हमें इसका निकालना पड़ेगा सबसे पहले, तभी हम साठ परसेंट लाभ पे उसका मूल्य निकाल सकते हैं। यहाँ एसपी है, एसपी कितना है, ग्यारह सौ बीस रुपया है और चालीस प्रतिशत लाभ होता है, तो हम इसका यहाँ से सीपी आराम से निकाल सकते हैं। हमने सीखा है कि ग्यारह सौ बीस गुना हंड्रेड ऊपर बटा चालीस प्रतिशत लाभ हुआ तो एक सौ चालीस नीचे, इसे हम कटा लेंगे। चौदह आठ एक सौ बारह ये हो गया, आठ जीरो अस्सी बार में कटेगा, यहाँ से आ जाएगा आठ सौ। आठ सौ रुपया जो है ये इसका सीपी है, मतलब कॉस्ट प्राइस है। हमें साठ प्रतिशत लाभ पे बेचना है, पहले चालीस प्रतिशत लाभ पे बेचा गया था, अब साठ प्रतिशत लाभ पे बेचना है। तो आठ सौ का हम एक सौ साठ बाई हंड्रेड कर लेंगे, इसका साठ प्रतिशत निकल जाएगा। एक सौ साठ गुना आठ कितना होगा, बारह सौ अस्सी रुपया जो है इसका सेलिंग प्राइस होगा। फिर हम ऐसे कर सकते हैं, ये ग्यारह सौ बीस रुपया जो है वो इसका सेलिंग प्राइस है। हम सबसे पहले इसका कॉस्ट प्राइस निकालने के लिए हंड्रेड बटा एक सौ चालीस करेंगे। ये यहाँ से यहाँ तक कॉस्ट प्राइस निकल गया है। अब हम इसे फिर से साठ प्रतिशत लाभ कमाने के लिए इसे एक सौ साठ बटा हंड्रेड कर लेंगे। एक लाइन में ही ये सारा सॉल्व हो जाएगा। इसे हम इस सौ को इस सौ को कटा देंगे, इसे इससे कटा देंगे, दो अठी सोलह, दो सत्ते चौदह, सात एकम सात, यहाँ से बचेगा चार, सात छक बयालीस जीरो। यहाँ से एक सौ साठ गुना आठ आया है तो बारह सौ अस्सी रुपया निकल जाएगा। इसे हम ऐसे भी बना सकते हैं। इस तरह का एक दूसरा भी प्रश्न कर लेते हैं, उसे हम इस मेथड से सॉल्व करके देखेंगे। ये पहले जैसा ही प्रश्न है, एक घड़ी को चौदह सौ चालीस रुपये में बेचने पर दस प्रतिशत हानि होती है, वह इसे कितने रुपये में बेचे कि पंद्रह प्रतिशत लाभ हो। इसे हम डायरेक्ट बनाएंगे। चौदह सौ चालीस रुपया जो है ये सेलिंग प्राइस है, इसे दस प्रतिशत हानि हुआ है तो हम एक सौ बटा नब्बे कर लेंगे, यहाँ से कॉस्ट प्राइस निकल जाएगा। अब बोला गया है कि वो इसे कितने रुपए में बेचे कि पंद्रह प्रतिशत का लाभ हो। तो पंद्रह प्रतिशत लाभ कमाने के लिए हमें एक सौ पंद्रह बटा यहाँ हंड्रेड कर लेंगे, कॉस्ट प्राइस पे एक सौ पंद्रह बटा हंड्रेड, यहाँ तक कॉस्ट प्राइस था। ये ये कट जाएगा, यहाँ से ये कट जाएगा, यहाँ से नौ से इसको कटा लेंगे, नौ एकम नौ, चौवन बचेगा, छः नौ चौवन, सोलह को अगर हम एक सौ पंद्रह से गुना करें तो अट्ठारह सौ चालीस रुपया आएगा। ये हमारा सेलिंग प्राइस होगा जिसमें हमें पंद्रह प्रतिशत का लाभ होगा। इस प्रश्न में दिया गया है कि किसी वस्तु को एक हज़ार चौबीस रुपया में बेचने पर एक दुकानदार को बीस प्रतिशत की हानि होती है। इस वस्तु को चौदह सौ बहत्तर रुपया में बेचने पर उसे कितना प्रतिशत लाभ होगा। ये सेकंड वाला सेलिंग प्राइस है। पहले हज़ार चौबीस में बेचा गया है तो उसे बीस प्रतिशत की हानि हुई है, तो यहाँ से हम सीपी निकाल सकते हैं एक सौ बटा अस्सी। फिर यहाँ से दो चौके आठ, दो पचे दस, चार से इसे कटा लेंगे, चार दूनी आठ, फिर बाईस बचेगा, चार पचे बीस, फिर चौबीस बचेगा, चार छक्का चौबीस, दो सौ छप्पन गुना पाँच कितना होगा, बारह सौ अस्सी। ये जो है उसका कॉस्ट प्राइस है। अगर हम इस वस्तु को चौदह सौ बहत्तर में बेचें तो कितना प्रतिशत लाभ होगा, ये हमें निकालना है। अब सेलिंग प्राइस जो है वो चौदह सौ बहत्तर रुपया है और कॉस्ट प्राइस बारह सौ अस्सी रुपया हमने निकाला है। अगर इन दोनों को माइनस करें तो यहाँ से एक सौ बानवे रुपया आएगा। ये हमारा प्रॉफिट होगा, ये हमारा प्रॉफिट है। अब हमें प्रॉफिट परसेंटेज निकालना है तो प्रॉफिट परसेंटेज कैसे निकालेंगे, ऊपर प्रॉफिट होगा, नीचे क्रयमूल्य होगा, मतलब सीपी बारह सौ अस्सी रुपया इंटू हंड्रेड करेंगे। इसे हम कटा लेते हैं, दो छक्का बारह, दो चौके आठ, दो पचे दस, ये तीन बार में इसे काट देगा, मतलब पंद्रह प्रतिशत लाभ होगा चौदह सौ बहत्तर रुपया में बेचने पर। तो आज हमने जितने तरह के प्रश्न करे, बेसिक तरह के प्रश्न थे। अगले वीडियो में हम इससे हाई लेवल के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे और उसका शॉर्ट ट्रिक भी सीखेंगे।